आकाशवाणी लखनऊ से प्रादेशिक समाचार। मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में आज लोगों से पेरिस ओलंपिक खेलों में शामिल भारतीय खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने का किया आह्वान। प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जनपद में चल रहे बाघ मित्र कार्यक्रम की भी सराहना की। उत्तर प्रदेश विधानमंडल का मानसून सत्र कल से होगा शुरू। विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना ने आज हुई सर्वदलीय बैठक में सभी दलों से मांगा सहयोग। सपा के वरिष्ठ नेता माता प्रसाद पांडे बने विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष और पेरिस ओलंपिक में भारत के खाते में आया पहला मेडल। मनु भाकर ने 10 मीटर एयर पिस्टल में जीता कांस्य पदक, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने दी बधाई। नमस्कार। प्रदेश के समाचारों के साथ मैं शोभित। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज आकाशवाणी पर मन की बात कार्यक्रम में श्रोताओं से पेरिस ओलंपिक खेलों में खिलाड़ियों का उत्साह बढ़ाने का आग्रह किया है। दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कल मनाया जाएगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि बाघ भारतीय संस्कृति का अभिन्न अंग रहे हैं और जंगलों के आसपास के गांवों में लोग बाघ के साथ सद्भाव से रहना जानते हैं। श्री मोदी ने उत्तर प्रदेश के पीलीभीत में चल रहे बाघ मित्र कार्यक्रम का भी उल्लेख किया।
बाघ मित्र कार्यक्रम बहुत चर्चा में है। इसके तहत स्थानीय लोगों को बाघ मित्र के रूप में काम करने की ट्रेनिंग दी जाती है। ये बाघ मित्र इस बात का पूरा ध्यान रखते हैं कि बाघों और इंसानों के बीच टकराव की स्थिति न बने। देश के अलग अलग हिस्सों में इस तरह के कई प्रयास जारी हैं।
प्रधानमंत्री ने श्रोताओं से 15 अगस्त नजदीक आने पर हर घर तिरंगा अभियान में भाग लेने के लिए भी कहा है। उन्होंने लोगों को हर घर तिरंगा डॉट कॉम पर तिरंगे के साथ अपनी सेल्फी अपलोड करने के लिए प्रोत्साहित किया। श्री मोदी ने स्वतंत्रता दिवस से पहले माई जीओवी या नमो ऐप पर उनके सुझाव भी मांगे और कहा कि वह स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्र के नाम अपने संबोधन में यथासंभव अधिक से अधिक सुझावों को शामिल करेंगे। प्रदेश के वन एवं पर्यावरण राज्यमंत्री स्वतंत्र प्रभार अरुण सक्सेना ने पीलीभीत के बाघ मित्र कार्यक्रम की मन की बात कार्यक्रम में सराहना करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताया है। उन्होंने कहा कि बाघ मित्रों के सहयोग से कई बाघों को सुरक्षित रेस्क्यू किया गया है। पीलीभीत के बाघ मित्र कार्यक्रम की सराहना करने पर प्रदेश के प्रधान मुख्य वन संरक्षक वन्यजीव संजय श्रीवास्तव ने श्री मोदी का आभार व्यक्त किया है। उन्होंने बताया कि साल 2019 से पीलीभीत में चल रहे इस कार्यक्रम को अन्य टाइगर रिजर्व में भी शुरू किया जा रहा है।
माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने पीलीभीत टाइगर रिजर्व में बाघ मित्र के द्वारा किए जा रहे कार्यों की सराहना की। मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। आपके इस शुभकामनाओं के हम लोग का मनोबल बढ़ा है। यह कार्यक्रम बाघ मित्र का 2019 में प्रारम्भ किया गया और आज के दिन में पीलीभीत टाइगर रिजर्व में 120 पुरूष बाघ मित्र हैं और साथ ही साथ चार महिला बाघ मित्र कार्य कर रहे हैं।
प्रधानमंत्री के आज मन की बात कार्यक्रम में पीलीभीत के बाघ मित्रों के कार्यों की प्रशंसा किए जाने पर बाघ मित्रों में भी खुशी देखने को मिली। बाघ मित्र राजीव कुमार ने प्रधानमंत्री का आभार जताते हुए कहा।
मैं राजीव कुमार बाघ मित्र पीलीभीत टाइगर रिजर्व में जो बाघ मित्र कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसके माध्यम से हम लोगों को जागरूक करते हैं और अगर कहीं जंगल से बाहर बाघ निकलता है उसकी सूचना एक ऐप के माध्यम से विभाग तक पहुंचाते हैं। ये कार्यक्रम डब्ल्यू डब्ल्यू एफ और पीलीभीत टाइगर रिजर्व के सहयोग से चलाया जा रहा है, जिस कार्यक्रम की सराहना आज मन की बात कार्यक्रम में माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा सराहे गए इस कार्यक्रम के लिए मैं प्रधानमंत्री जी को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
ये समाचार आप आकाशवाणी लखनऊ से सुन रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot G O V dot in पर लॉग इन कर सकते हैं। इसके साथ ही आप प्रादेशिक समाचारों का।